आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Om graphics में। तो फ्रेंड्स, आज के इस Photoshop tutorial में हम ये फोटो एडिट करने वाले हैं जो आपको डिस्प्ले में नजर आ रहा होगा। इस फोटो को एडिट करने के बाद हम इसका एक passport size photo भी बनाएंगे। तो इसमें हम दो चीज आज क्लियर करेंगे। पहला कि इसको फिनिशिंग कैसे करें, दूसरा कि इसका passport size photo create कैसे करें। तो ये दो चीज आज इस tutorial में आपको सीखने को मिलेगा। वीडियो को आप अंत तक जरूर देखें और हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड्स, जैसा कि आप लोग देख सकते हैं मेरे पास Photoshop C S three version है और आज हम जो बताने वाले हैं आप उसको किसी भी Photoshop में कर पाएंगे। तो सबसे पहले हम इसमें क्या कमी है इस चीज़ को ढूंढते हैं। कमी क्या क्या है आपको पता यहाँ चल रहा होगा। हम इसको फोटो को थोड़ा सा जूम करते हैं। जैसे यहाँ पे दो तीन पिंपल्स है, यहाँ एक हेयर आया हुआ है, यहाँ पे भी एक हेयर है और ये डार्क एरिया है। तो ये सारे चीज़ को आज हम इस Photoshop में क्लीन करेंगे, बताएंगे, डीपली बताएंगे कि कैसे इस चीज़ को आप ख़त्म कर पाओगे। तो वीडियो को आप अंत तक जरूर देखिएगा, तभी कुछ ना कुछ सीखने को मिलेगा। और वीडियो कैसा लगे हमें कमेंट करके ये चीज़ ज़रूर जानकारी दीजिएगा। तो देखिए, सबसे पहले इसमें एक लाइट का कमी है, तो हम इसको कर्व से थोड़ा सा लाइट बढ़ा देते हैं। कर्व कहाँ से खुलता है, कंट्रोल एम जब प्रेस कीजिएगा तो उससे कर्व खुल जाएगा, या फिर इमेज में जाइएगा, एडजस्ट में जाइएगा और यहाँ पे आपको कर्व का ऑप्शन मिलेगा। उसके बगल में शॉर्टकट की लिखा हुआ रहेगा, आपको अगर याद नहीं है तो यहाँ से आप कॉपी में भी इसको लिख सकते हैं। कर्व को हम यहाँ पे क्लिक करते हैं और बीच से पकड़ के हम थोड़ा सा इसमें लाइट बढ़ाते हैं, ठीक है। बस इतना हम लाइट को एडजस्ट कर दिए, यहाँ से ओके करेंगे, ये प्रॉपर लाइट हो गया है। अब देखिए है क्या कि यहाँ पे थोड़ा सा डार्क एरिया है जो कि हमें रिमूव करना है। तो वो रिमूव करने से पहले इसका पिंपल्स जो है उसको हटाना पड़ेगा। तो पिंपल्स हटाने के लिए करना क्या है, आप यहाँ पे चले जाइएगा, यहाँ पे आपको मिलेगा स्पॉट हैंडलिंग ब्रश टूल, इस पे आपको क्लिक कर लेना है। और क्लिक करने के बाद जहाँ जहाँ पे भी आपको पिंपल्स दिख रहा है वहाँ पे बस एक सिंगल क्लिक कीजिएगा, वो वहाँ से ख़त्म हो जाएगा। जैसे यहाँ पे हम सिंगल क्लिक करेंगे, यहाँ पे है हम सिंगल क्लिक करेंगे, यहाँ पे है सिंगल क्लिक करेंगे। तो इस तरीके से आपको जहाँ जहाँ पे भी दाग दिख रहा है वहाँ पे आप सिर्फ एक बार क्लिक कीजिएगा, वो यहाँ से ख़त्म होते चला जाएगा। जैसे यहाँ पे तिल है, अगर इसको भी रिमूव करना है तो सिर्फ एक बार क्लिक करेंगे, ख़त्म हो जाएगा। लेकिन है कि ये फोटो में तिल है तो रहने देते हैं, वो हो सकता है ये किसी का पहचान हो, ये हो, बहुत तरह का दिक्कत है। अगर क्लाइंट आपको बोले कि इसको भी रिमूव करना है तो आप कर सकते हैं इजीली। अब देखिए यहाँ पे हेयर एक आया हुआ है, इसको हटा सकते हैं। कैसे करेंगे, इसी को ले लेंगे स्पॉट हैंडलिंग ब्रश टूल और इसको क्या करेंगे, इस तरीके से सिर्फ एक बार पेंट कर लेंगे।
कि माउस का जो बटन है उसको दबा के रखना है और सिर्फ यहाँ से यहाँ तक खींच देना है, वो ऑटोमेटिक वहाँ से ख़त्म हो जाएगा। अब देखिए यहाँ पे भी है तो ये रहने देते हैं, इसको हटा देते हैं। तो इसको भी आप धीरे धीरे बारीक से आप इस तरीके से मिटा दीजिए। ये भी ख़त्म हो गया, ये भी ख़त्म हो गया, ये भी ख़त्म हो गया। तो ये यहाँ जो एजेस था हेयर का वो सब यहाँ से रिमूव हो चुका है। अब हम इसमें थोड़ा सा ब्रश का प्रयोग करेंगे। ब्रश कैसे चलाना है इस चीज़ को आप ध्यान से देखिएगा। ब्रश चलाने के लिए सबसे पहले तो आप फोटो को जूम कर लीजिए। कभी भी इस तरीके से इतना छोटा में आप ब्रश का यूज ना करें। फोटो को जब भी ब्रश चलाना है फोटो में तो आप फोटो को थोड़ा सा जूम कर लीजिएगा। उसके बाद कीबोर्ड के बटन से आप बी प्रेस कर लीजिए। बी प्रेस करने से क्या होगा कि आप डायरेक्ट ब्रश टूल पे चले जाइएगा या फिर आप यहाँ से डायरेक्ट क्लिक करके ब्रश ले सकते हैं। इसके बगल में भी देखिए बी लिखा हुआ है, ब्रश टूल, बी दबाइएगा तो वहाँ पे चले जाइएगा। ब्रश तो हम ले लिए। अब यहाँ से ब्रश ले लिए। ब्रश लेने के बाद अब हम यहाँ पे ऐसे ऐसे पेंट करेंगे। तो पेंट कैसे करेंगे देखिए ध्यान से। सबसे पहले यहाँ जो कलर दिख रहा है, एक बार आप कलर पे क्लिक कीजिए और फेस में जो सबसे अच्छा प्रॉपर कलर दिख रहा होगा वहाँ से आप कलर को एक बार पिक कर लीजिए। जैसे हम यहाँ से कलर को पिक कर लिए, इसको बाद में भी कर सकते हैं। यहाँ से हम कलर को पिक कर लिए और यहाँ से ओके करेंगे तो ये कलर यहाँ पे मेरा फेस का आ गया। अब देखिए ब्रश जो है आप यहाँ से साइज बड़ा छोटा कर सकते हैं। ये है ब्रश का साइज ले सकते हैं। उसके बाद है इसका मोड को आप हर हमेशा नॉर्मल रखिएगा। अब देखिए यहाँ पे है कि ओपासिटी और फ्लो है, तो ओपासिटी आप 20-22 के अप्रॉक्स में रखिएगा। अगर फोटो में ज़्यादा आपको ब्रश चलाना है तो ज़्यादा ज़्यादा आप 25 से 26 के आसपास लेके जाइएगा, लेकिन हम प्रॉपर 20-22 पे ही काम करते हैं तो हम यहाँ से 22 रख लेते हैं और फ्लो को भी हम उतना ही रखते हैं, 20 22 21, इससे ज़्यादा नहीं रख, इसमें रखे 21, इसमें रखे 22। अब देखिए क्या करना क्या है कि ये राउंड को आप बड़ा छोटा कर सकते हैं यहाँ से। अब इस तरीके से आपको सिर्फ यहाँ पे पेंट करना है। अब देखिए है क्या कि हम यहाँ से तो सैंपल कर लिए कलर का, लेकिन यहाँ से हम चाहते हैं कि ये कलर यहाँ पे आ जाए, तो आपको घबराने का कोई बात नहीं है। एक बार यहाँ से अल्ट दबाइएगा तो वहाँ पे ड्रॉप बन जाएगा। अल्ट दबा के एक बार क्लिक कर लीजिए, वो वहाँ पे सैंपल हो गया। इस तरीके से आपको पेंट कर लेना है। जैसे यहाँ का है इधर लेके आना है, तो इस तरीके से ये पेंट होते चला जाएगा। इस तरीके से आपको धीरे-धीरे पेंट कर लेना है अपने फ़ोटो पे। जहाँ पे भी चाहिए कि आप यहाँ पे थोड़ा सा पेंट होना चाहिए तो आप कर सकते हैं। आप देख सकते हैं धीरे-धीरे ये फ़ोटो क्लियर होते जा रहा है। कभी भी फ़ोटो को आप जूम आउट करके नहीं कीजिएगा, जूम करके ही फ़ोटो को कीजिएगा तो बेहतर होगा। अब देखिए इस तरीके से हम यहाँ पे पेंट करेंगे।
आप थोड़ा आराम आराम से कीजिएगा, मेरा tutorial लंबा हो जाता है इसलिए हम थोड़ा जल्दी जल्दी करते हैं। कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि tutorial मेरा कैसा लगता है। आप लोग कमेंट नहीं करते हैं, हमें लगता है कि आप लोगों को कुछ सीखने को नहीं मिला है, तो इसलिए कमेंट ज़रूर करें। तो इस तरीके से आप अपने फ़ोटो में पेंट कर लें। अब देखिए इतना तो हो गया। अब आ, समझ में आ रहा होगा कि ये फ़ोटो कितना चेंज हो गया। अब देखिए यहाँ पे करेंगे क्या कि आपके सिस्टम में एक पोर्ट्रेचर नाम का या फिर नोजी वेयर नाम का फिल्टर होगा, तो वो फिल्टर को एक बार अप्लाई कर लीजिएगा तो ये फ़ोटो ऑटोमेटिक स्मूथ हो जाएगा। अगर आपके पास फिल्टर नहीं है तो आप हमारे पीछे वाले वीडियो में जाइए, वहाँ पे फ्री ऑफ कॉस्ट डाउनलोड करने का लिंक दिया हुआ है। उससे भी अगर आपको समझ में नहीं आ रहा है तो मैनुअल हम इसको आ, कैसे ये करेंगे, स्मूथ करेंगे, उसका भी दो तीन वीडियो मेरे चैनल पे है, आप वहाँ से उसको चेकआउट कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पे पोर्ट्रेचर नाम का एक मेरे पास फिल्टर है, हम उसको यूज करेंगे। यहाँ पे फिल्टर में जाएंगे, इमेजेटिक्स में जाएंगे और नीचे यहाँ पे पोर्ट्रेचर है। पोर्ट्रेचर पे डिफ़ॉल्ट यहाँ पे करके हम यहाँ से ओके करेंगे। ये पोर्ट्रेचर आप लिंक से डाउनलोड कर लीजिए या फिर इसको मैनुअल कैसे किया जाता है वो भी वहाँ से आप देख सकते हैं। एक बार हम यहाँ से पोर्ट्रेचर मारे हैं, अब इसमें हम एक बार नोजी वेयर चलाएंगे। तो दो हम इसमें फिल्टर चलाएंगे ताकि ये फोटो पूरा शार्प हो जाए। अब देखिए इतना तो हो गया, आप देख सकते हैं फोटो बिल्कुल चेंज हो गया। अब हम इसका ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट देखेंगे। हालांकि ये फोटो मेरा प्रॉपर ठीक है, लेकिन फिर भी हम इसलिए बता दे रहे हैं, हो सकता है आपका फोटो में कमी हो। तो कैसे करना है, अल्ट आई ए सी प्रेस करना है, अल्ट आई ए सी, ये इसका शॉर्टकट की है। या फिर आप इमेज में जाइएगा, एडजस्ट में जाइएगा और यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा ब्राइटनेस एंड कंट्रास्ट, इस पे क्लिक कर लीजिए। अब ऊपर में है जो ब्राइटनेस है, नीचे कंट्रास्ट है, यहाँ पे लिखा हुआ भी होता है। आप ब्राइटनेस की तरफ बढ़ाते हैं तो थोड़ा सा फोटो लाइट हो गया और कंट्रास्ट हम इसमें थोड़ा सा प्लस करेंगे तो आप देख सकते हैं फोटो मेरा कंट्रास्ट भी हो गया। हम इधर अगर कम करेंगे तो फोटो थोड़ा अजीब टाइप का हो जाएगा। यहाँ से हम इसका कंट्रास्ट को प्लस करते हैं, सिर्फ एट प्लस, यहाँ से ओके करेंगे तो ये फोटो आप देख सकते हैं प्रॉपर मेरा ठीक हो गया। लेकिन थोड़ा सा लाइट इसमें ज़्यादा हो गया तो हम इसमें लाइट थोड़ा सा कम बढ़ाते हैं, बस इतना करते हैं, लाइट पंद्रह प्लस किए और कंट्रास्ट हम इसका फाइव परसेंट किए, बस इतना। ये फोटो देख सकते हैं आप, प्रॉपर मेरा ये ठीक हो गया। अब देखिए होता क्या है कि अगर बाल थोड़ा सा हमें और डार्क चाहिए तो सीधा आपको यहाँ पे एक हैंड टाइप का एक सिंबल होगा, उसमें बर्न, बर्न टूल एक होता है, वो प्रेस कीजिएगा तो आ जाएगा। इसको आप जूम कर लीजिए और इसका एक्सपोजर को आप थोड़ा सा कम करके रखिए और इस तरीके से जब इस पे चलाइएगा तो ये थोड़ा थोड़ा ये ब्लैक हो जाएगा। एक तरीका तो ये है। अगर पूरे में ब्लैक आपको कम करना है तो करना क्या होगा, अल्ट आई ए एस प्रेस करना होगा। अल्ट आई ए एस से सेलेक्टिव कलर ओपन हो जाएगा। सेलेक्टिव कलर कैसे ओपन होता है, अल्ट आई ए एस से, या फिर आप इमेज में जाएं, एडजस्ट में जाएं और यहाँ पे आप देख सकते हैं सेलेक्टिव कलर का एक ऑप्शन मिल जाए, यहाँ पे है सेलेक्टिव कलर। अब यहाँ से क्या करेंगे, हम सीधा जो कलर यहाँ पे लिखा हुआ है यहाँ पे ब्लैक पे ले लेंगे। ब्लैक पे लेने के बाद यहाँ पे देखिए सियान है, मैजेंटा है, लो है, ब्लैक। ब्लैक को हम क्या करेंगे, इधर प्लस के तरफ लेके जाएंगे तो जहां जहां भी ब्लैक एरिया है वहां सब जगह डार्क हो जाएगा ये। तो आप अपने फोटो के अकॉर्डिंग देख लीजिए कि हमको कितना डार्क चाहिए, तो उस तरीके से इसको कर सकते हैं यहाँ पे। अब देखिए इसका जो कपड़ा का कलर है थोड़ा सा रेड है, अगर इसको हम थोड़ा सा और रेड कर लेते हैं तो यहाँ पे आपको रेड ले लेना है। रेड लेने के बाद नीचे जो ब्लैक लिखा हुआ है इसको हम थोड़ा सा कम करेंगे तो ये और थोड़ा सा डीप हो जाएगा। इस तरीके से है, यहाँ से ओके करेंगे। अब देखिए इसमें तो मेरा कलर बैलेंस ठीक है, लेकिन हम इसका कलर पहले हम यहाँ से बिगाड़ देते हैं, मतलब कि पहले इसको आ, इसको हम एक कॉपी बना लेते हैं कंट्रोल जे प्रेस करके। इसका कलर बैलेंस मेरा ठीक है, लेकिन फिर भी हम इसका कलर को थोड़ा सा छेड़ देते हैं। मान के चलिए कि मेरा फोटो इस तरीके का था, तो अब इसको हम बैलेंस कैसे करेंगे, तो करना क्या है कि कंट्रोल एल प्रेस कर लीजिए। एल प्रेस करने के बाद यहाँ पे देखिए तीन ड्रॉप टूल दिख रहा होगा, यहाँ बीच वाला ड्रॉप टूल को ले लीजिए और जहाँ पे भी डार्क एरिया है, जैसे हेयर में है, आँख के नीचे है, रेटिना में है, तो आप सिर्फ एक क्लिक कीजिएगा, ये ऑटोमेटिक जो है यहाँ से अपने आप कलर हो जाएगा, मतलब ये बैलेंस हो जाएगा। फिर से आप देखिए कंट्रोल एल प्रेस कर लीजिए, ड्रॉप टूल के जो बीच वाला ड्रॉप टूल है उसको ले लीजिए और एक बार कहीं पे भी बाल पे क्लिक कर लीजिए, जो डार्क एरिया रहेगा वहां पे एक बार क्लिक कीजिएगा, ऑटोमेटिक इसका बैलेंस हो जाएगा। एक तरीका तो ये हुआ। दूसरा तरीका है कंट्रोल एम प्रेस कीजिएगा, कंट्रोल एम, या फिर आप इमेज में चल जाइएगा, एडजस्ट में जाइएगा और यहाँ से कर्व ओपन कर लीजिएगा। अब देखिए ये फोटो जो है थोड़ा सा येलो है, येलो को कैसे ख़त्म करेंगे, तो आपको यहाँ से आरजीबी जो लिखा हुआ है चैनल पे, आपको यहाँ से ब्लू ले लेना है और ब्लू को हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे तो ऑटोमेटिक जो है मेरा येलो वो खत्म हो जाएगा। आप देख सकते हैं फोटो में पहले मेरा फोटो कैसा था और अभी कैसा है। तो इस तरीके से आप बैलेंस कर सकते हैं। एक तरीका और बताते हैं, कीबोर्ड के बटन से कंट्रोल बी प्रेस कर लीजिए। कंट्रोल बी प्रेस करके यहाँ पे आप हाईलाइट पे आ जाइएगा और जो येलो है येलो को ब्लू के तरफ लेके जाइएगा तो वो क्या हुआ, जो येलो टोन था वो खत्म हो गया। अगर रेड खत्म करना है तो इसको आप इधर कीजिएगा, रेड खत्म हो जाएगा। तो ये चैनल है, आप जितने भी इसको यूज कीजिएगा तो समझ में आ जाएगा आपके दिमाग में। तो इस तरीके से आप कलर बैलेंस कर सकते हैं। अब देखिए इसका हम बैकग्राउंड को चेंज करते हैं। बैकग्राउंड चेंज करने के लिए आप पेन टूल का यूज कर सकते हैं। पेन टूल कीबोर्ड के बटन से पी प्रेस कीजिएगा तो पेन टूल के पास चले जाइएगा यहाँ पे, यहाँ पे जाने के बाद, हालांकि इस फोटो में हमें बैकग्राउंड चेंज नहीं करना था, फिर भी हम आपको बताते हैं कि किसी भी रफेस जो आप passport size photo बनाते हैं तो उसमें उतना कटिंग करने का कोई झमेला नहीं है, सीधा आप एक बार क्लिक कीजिए, बैकग्राउंड को चेंज कीजिए, हो गया। लेकिन आपको प्रोसेस हम बता दे रहे हैं। प्रोसेस क्या है इसका कि आप सीधा फोटो को जूम कर लीजिए, पेन टूल को ले लीजिए और यहाँ पे बहुत ज़्यादा लोगों को प्रॉब्लम होता है तो यहाँ पे दो आपको सिंबल दिख रहा होगा, तो इस वाले सिंबल पे रखना है जहाँ मेरा अभी है, यहाँ पे ये पाथ पे रखना है। और यहाँ से करना क्या है कि फोटो को आप जूम कर लीजिए, उसके बाद आप इसका सिलेक्शन बनाना स्टार्ट कीजिए जिस तरीके से हम बना रहे हैं। अब देखिए सिलेक्शन बनाते हैं तो होता क्या है कि सिलेक्शन हम इधर बना लिए, लेकिन हम क्या कर रहे हैं कि सिलेक्शन जो ऑब्जेक्ट है मेरा उसके अंदर बना रहे हैं। आप लोग को क्या करते होंगे कि बैकग्राउंड को भी थोड़ा-थोड़ा ले लेते होंगे, तो ज़्यादातर ध्यान रखिए कि आप बैकग्राउंड ना लें तो ज़्यादा बेहतर है। इस तरीके से आपको करना है, ना कि इस तरीके से, ठीक है। आपको ऊपर ऊपर ही लेना है, बाहर नहीं जाना है। उससे होता क्या है कि आपका कलर भी आपके सब्जेक्ट पे आ जाता है, तो वो थोड़ा सा दिक्कत होता है। तो इस तरीके से आप कटिंग कर लीजिएगा अपने फ़ोटो को। तब तक हम इसको कटिंग करते हैं, वीडियो को थोड़ा सा फास्ट कर देंगे और हमारे चैनल को आप सब्सक्राइब करके रखिए। सब्सक्राइब करते के साथ साथ आप लोग दोस्तों को लोगों को भी शेयर कर लीजिए। तो चलिए हम वीडियो को यहाँ से थोड़ा सा फॉरवर्ड कर दें। तो फाइनली आपको करना क्या है कि यहाँ तक आपको सिलेक्शन कर लेना है इस तरीके से और यहाँ मिला देना है, ठीक है। ये मिल गया। अब देखिए क्या करना है, माउस में अपोजिट क्लिक करके यहाँ से आपको मेक सिलेक्शन कर लेना है। मेक सिलेक्शन कर लीजिएगा। मेक सिलेक्शन करने के बाद यहाँ पे फायदर दे दीजिएगा। फायदर आपको 2-3% से ज़्यादा नहीं देना है, तो हम 3 हालांकि यूज करते हैं रेडियस इसका। ओके करेंगे तो यहाँ पे प्रॉपर मेरा सिलेक्शन हो चुका है। अब करेंगे क्या, इसका बैकग्राउंड को चेंज करेंगे। बैकग्राउंड को कैसे चेंज करेंगे, या तो आप इसी बैकग्राउंड का आप कलर लेके सीधा डिलीट प्रेस कीजिएगा तो ये बैकग्राउंड आपका प्रॉपर हो जाएगा। ये एक तरीका ये हो गया। दूसरा तरीका इसका ये है कि आप इसका डबल क्लिक करके ओके कर लीजिए और यहाँ से डिलीट प्रेस कीजिएगा तो इसका बैकग्राउंड ही खत्म हो जाएगा। अब कोई एक बैकग्राउंड को ले लीजिए, मेरे पास इस तरीके का बैकग्राउंड है और इस बैकग्राउंड को ले लीजिए। यहाँ पे आपको करना क्या है, सीधा ड्रैग एंड ड्रॉप, इसको उठाइए, इस पे लाके छोड़ दीजिए, इसको बड़ा कर लीजिए। अब इस ये फोटो है उसके नीचे हम लेके आ जाएंगे तो आप देख सकते हैं इसका बैकग्राउंड भी चेंज हो गया। अब देखिए यहाँ जो ग्रीन थोड़ा थोड़ा दिख रहा है, आपको कुछ नहीं करना है, यहाँ से आप बर्न टूल को ले लीजिएगा और इस तरीके से आपको यहाँ पे पेंट कर देना है, तो वो जो ग्रीन दिख रहा था वो ब्लैक हो जाएगा।
तो आप देख सकते हैं इसका बैकग्राउंड बेहतरीन तरीके से चेंज हो गया है। तो ये कर सकते हैं आप। हम इसको अभी कंट्रोल जेड मार के हम बैक चले जाते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं मेरा ये ओरिजिनल फ़ोटो था। अब देखिए एक तरीका इसका ये तो हो गया। अब यहाँ से आप मैजिक टूल का भी यूज कर सकते हैं। मैजिक टूल यहाँ से ले लीजिए, बैकग्राउंड पे एक बार इस तरीके से क्लिक कीजिए, फिर शिफ्ट प्रेस करके आप थोड़ा-थोड़ा आगे बढ़ते चले जाइए। तो ये क्या होगा कि इसका सिलेक्शन बन जाएगा। पासपोर्ट साइज जो आपको क्यूक बनाना है तो इसमें काम ये आता है। अब ये तो हो गया। अब यहाँ से हम इसको क्या करेंगे, इस तरीके से आपको ओके कर लेना है। यहाँ से कलर सेलेक्ट कीजिएगा। याद रहे कि जो कलर बैकग्राउंड मेरा फो, फोटो में था, जैसे आपके स्टूडियो में ब्लू बैकग्राउंड लगा हुआ है, तो यहाँ से भी आपको ब्लू ही सेलेक्ट करना है, तो ज़्यादा प्रॉपर आप जल्दी में passport size photo किसी को बना के दे सकते हैं। अब यहाँ से ओके करेंगे, सीधा डिलीट प्रेस करेंगे। अब ये जो बैकग्राउंड था मेरा क्लियर हो गया है, लेकिन है क्या कि इसमें हमें थोड़ा सा फैदर देना चाहिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं इस तरीके से थोड़ा थोड़ा ये छूट गया। तो करना क्या है, आपको फिर से बैक चले जाना है। बैक जाने के बाद हम यहाँ से क्या करेंगे, इस पर फैदर ऐड कर देंगे। यहाँ पे फैदर लिखा हुआ है, हम यहाँ पे फैदर ऐड करेंगे तीन परसेंट। अब हम डिलीट मारेंगे तो ये क्या हो होगा, जो मेरा पहले ये दिख रहा था वो अब कम हो गया। ठीक है। अब देखिए यहाँ से क्या है कि बहुत लोगों को दिक्कत होता है इसके पीछे लाइट लगाने के लिए। आप लेंस लाइट किस तरीके से लगा सकते हैं। देखिए करना क्या है, आपको यहाँ पे चले जाना है फिल्टर में। फिल्टर में जाने के बाद आपको यहाँ पे रेंडर देखने को मिलेगा। यहाँ पे लाइट इफेक्ट, यहाँ पे लाइट इफेक्ट जाइएगा। करना कुछ नहीं है, इसमें आपको एक ओमनी का ऑप्शन आता है। ओमनी का ऑप्शन पे चले जाइए और इसको आप अपने फोटो के अकॉर्डिंग इसको एडजस्ट कर लीजिए कि लाइट आपको कहाँ पे चाहिए, कितना डार्क चाहिए, इस तरीके से आप ले लीजिए। लेने के बाद सीधा आप यहाँ से ओके कर लीजिएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके का आप कहीं ना कहीं कोई ना कोई स्टूडियो में ज़रूर देखे होंगे तो पीछे से लगता है कि कोई लाइट लगाया हुआ है। तो ये कम है, अगर इसको बढ़ाना चाहते हैं तो आप बढ़ा सकते हैं। देखिए कैसे करना है, यहाँ से जाइएगा रेंडर में, लाइट में, और यहाँ से ओमनी सेलेक्ट कीजिएगा। ये जो सर्कल बना हुआ है राउंड, इसको आप थोड़ा सा बड़ा कर लीजिएगा तो क्या होगा कि वो लाइट थोड़ा सा और ये बड़ा हो जाएगा। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से ये हो गया। अब जो है इतना चीज़ समझ गए होंगे। अब हम इसको पासपोर्ट साइज बनाना बताते हैं कि पासपोर्ट साइज कैसे बनाएंगे। बैकग्राउंड आप चेंज करना सीख गए हैं, पेन टूल से काटना सीख गए हैं, इसका ब्रश कैसे यूज करना ये सीख गए हैं, बैलेंस कैसे करना है ये चीज़ सीख गए हैं। मतलब लगभग चीज़ हम इस वीडियो में आपको बता ही दिए। अब इसमें पासपोर्ट साइज क्या होता है, पासपोर्ट साइज में कैसे करना है। सबसे पहले आप यहाँ से क्रॉप टूल को ले लीजिएगा। क्रॉप टूल को लेने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ से तैंतीस एम एम एंड तैंतालीस एम एम आपको यहाँ पे टाइप करना है, क्रॉप करना है।
तैंतीस एम एम, तैंतालीस एम एम और इसका आप रेजुलेशन 300 ही रखिए और इस तरीके से आप इस यहाँ पे कटिंग कर लीजिए अपने जो साइज जहाँ तक ये आपको लग रहा है कि यहाँ तक होना चाहिए, आप इस तरीके से इसका कटिंग कर लीजिए। इसका कटिंग हो गया। कटिंग होने के बाद अगर आप चाहते हैं कि चारों साइड इसमें एक थोड़ा सा ब्लैक टाइप का बॉर्डर लग जाए, करना क्या है, कुछ नहीं करना है, कंट्रोल ए प्रेस कीजिए, एडिट में जाइए और यहाँ पे देखिए एक स्टॉक नाम का ऑप्शन होगा, यहाँ से आप ब्लैक ले लीजिए, आपको जो कलर चाहिए उससे मतलब नहीं है, हम ब्लैक ले रहे हैं, ब्लैक ले लीजिए। और इसका जो पी एक्स है, आप इसका जो, जो मोटाई होता है उसको आप कितना रखना चाहते हैं वो अपने अनुसार रख लीजिए। तो पासपोर्ट साइज छोटा फोटो होता है, उसमें अगर मोटा बॉर्डर लगा लीजिएगा तो वो बेहतर नहीं लगेगा, तो कम से कम पतला ही बॉर्डर लगाइए। यहाँ पे हम तीन पी एस का बॉर्डर लगाएं तो आप देख सकते हैं इस तरीके का ये बॉर्डर आ गया। अब देखिए हम इसको फोर सिक्स साइज में इसको कैसे सजाते हैं। सजाना क्या है, कंट्रोल एन प्रेस करके आपको फोर बाई सिक्स पेज ले लेना है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप इंच सेलेक्ट कर लीजिए और फोर बाई सिक्स यहाँ पे आप लिख दीजिए four into six. Four six लिखने के बाद यहाँ पे रेजुलेशन 300, इसका बैकग्राउंड आप वाइट रखिएगा और यहाँ से ओके कर लीजिएगा। तो यहाँ पे ये पेज आ गया। पेज आने के बाद अगर आपको लग रहा है कि ऐसे ही हमें सजाना है तो ऐसे ही आप सजा सकते हैं, या फिर अगर इसको रोटेट करना है तो आप इमेज में चले जाइएगा और यहाँ से आप रोटेट कर सकते हैं इस तरीके से। अब देखिए इसमें कैसे करेंगे, इसमें किस तरीके से सजाना है। सजाना ये है कि आपको सीधा यहाँ से उठा के ड्रैग एंड ड्रॉप कर लेना है अपने पेज पे, ठीक है। इस तरीके से आप इसका एंगल बना लीजिए, कीबोर्ड के बटन से आप अल्ट प्रेस कर लीजिए और इसको आप यहाँ पे इतना स्पेस दे दीजिए जहाँ तक आपका कैंची से कट सके। अब इतना स्पेस दे दिए। स्पेस देने के बाद करना क्या है कि ये दोनों फोटो को मर्ज कर देना है। मर्ज मतलब दोनों फोटो को एक कर देना है, कंट्रोल ई प्रेस करके। कंट्रोल ई प्रेस करेंगे तो ये दोनों फोटो एक हो गया। फिर से हम अल्ट प्रेस करेंगे और फिर से इस तरीके से खींचेंगे तो ये क्या हुआ, चार फोटो बन गया, मतलब दो दो चार। अब ये चार तो बन गया, अब ये दोनों को भी मर्ज कर देना है, मतलब दो फोटो ये है, दो फोटो ये है। कंट्रोल ई फिर से प्रेस करेंगे तो ये चार फोटो एक लेयर बन गया। उसके बाद अल्ट प्रेस करके आप नीचे की ओर खींचिएगा तो क्या हुआ कि ये चार चार आठ फोटो हो गया। उसके बाद फिर से आपको मर्ज कर लेना है कंट्रोल ई प्रेस करके। अब ये एक लेयर बन गया। आप अपने पेज पे अनुसार आप इसको एडजस्ट कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं कि कैसे ये passport size photo बन गया, फिनिशिंग हो गया। अब चाहें तो इसमें आप लाइट बढ़ा सकते हैं कंट्रोल एम प्रेस करके। जैसे आप पूरे फोटो में थोड़ा सा लाइट और अगर चाहिए हमको तो कंट्रोल एम प्रेस करके इसका लाइट को हम थोड़ा सा और बढ़ा देंगे। कंट्रोल एम प्रेस करेंगे और इसको हम थोड़ा सा इधर लेके जाएंगे।
कंट्रास्ट थोड़ा सा चाहिए, या फिर हम थोड़ा सा यहाँ से हाईलाइटर को कम कर देते हैं इस तरीके से, तो आप देख सकते हैं ये फोटो इस तरीके का ये बन गया। तो ये सब चीज़ आप कर सकते हैं। सबसे पहले तो दिमाग में आपको ये सेट कर लेना होगा कि फ़ोटो जो हम Photoshop में लाएं एडिट करने के लिए उसमें कमी क्या है। ये दिमाग में जब सेट हो जाएगा तो ऑटोमेटिक काम करना स्टार्ट हो जाएगा। तो ये सब चीज़ आप ध्यान में रखिएगा। जितने भी ऑप्शन हम बताए हैं वो एक बेसिक ऑप्शन था। अब ये वीडियो आपको कैसा लगा हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर कमेंट नहीं करते हैं तो हमें ये लगता है कि आप लोग कुछ सीख नहीं पाए, तो कमेंट आप लोग जरूर करें। और हमारे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा लें। आज तक के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।